सभी दोस्तों को नमस्कार। दोस्तों, पैंट के इस एपिसोड में आज मैं आपको प्रेस से चिराई बताऊंगा। प्रेस से साइड की कैसे चिराई होती है, गिदरी की कैसे चिराई होती है और बेल्ट को कैसे घुमाया जाता है, ये सारी बातें आज मैं इस एपिसोड में आपको बताने वाला हूं। आप इस एपिसोड को ध्यान से देखिए, ये बहुत ज़रूरी एपिसोड है क्योंकि प्रेस से चिराई में बहुत सारी छोटी मोटी जो अल्ट्रेशन होती हैं वो भी निकल जाती है। इस एपिसोड को पूरा देखिए, ध्यान से देखिए तो आप काफ़ी अल्ट्रेशन से बच सकते हैं। तो चलिए एपिसोड शुरू करते हैं। तो दोस्तों, ये हमने बॉडी बना ली है, अब हम इसकी चिराई करेंगे। चिराई साइड और गिदरी की चिराई करेंगे। ये भी एक बहुत ज़रूरी पार्ट है पैंट का। चिराई में ही हम बहुत सारी अल्ट्रेशन, जो छोटी छोटी अल्ट्रेशन होती है वो हम आराम से निकाल सकते हैं। ये अब इसकी चिराई शुरू करते हैं। ये थोड़ा सा पानी मैंने ले लिया है। ये देखिए, ये हमारी गिदरी है, ये हमारी गिदरी है। हम इसको प्रेस से ऐसे फलकाएंगे। फलकाने का मतलब होता है इसको खींचेंगे। पहले हम साइड पे थोड़ा सा पानी लगा के और इसकी साइड को ठीक कर लेते हैं। ये थोड़ा सा पानी लगा लीजिए और ये खींच के, पास को खींच के यहां से, और ये प्रेस से बिठा दीजिए और इधर से भी, इधर से भी खींच के इसको सीधा कर दीजिए। चिराई करते वक्त आप दोनों साइड को, गिदरी और पास को जितना अच्छा खींचेंगे उतनी आपकी पैंट जब प्रेस करेंगे आप तो उतनी अच्छी आपकी पैंट बैठ जाएगी। ये खींचने से कपड़े के अंदर ये धागा सेट हो जाता है। ये हमने पास कर दिया। अब हम इसको गिदरी को, गिदरी को हम ऐसे पांव से दबाएंगे, ये पानी लगाएंगे और इसको ऐसे हम खींचेंगे, गोल कर देंगे ताकि ये बैक का जो मार्जिन है वो फलक जाए। ये देखिए, ये बैक का मार्जिन फलक गया है। ये देखिए, ये बढ़ गया है, ये फलक गया है मार्जिन।
ये देखिए कितने आराम से आपका सामना ये कितना आराम से बैठ जाएगा। अब इसकी हम चिराई कर देते हैं। बिल्कुल आराम से करिए, कोई जल्दबाजी करने की जरूरत नहीं है। इसको ऐसे दोनों के बीच में उंगली रख के और पकड़ के ऐसे साफ कर लीजिए और प्रेस आप लगाएंगे तो ये बिल्कुल अपने आप चिराई होती चली जाएगी। ये हमारी चिराई होगी। ये देखिए कितना साफ अपने आप बैठ जाती। अब हम इसको जो मोहरी का हमारा निशान है, ये जो हमने निशान लगाया था मोहरी का, इसको हम यहां से इसको इस दबाव को मोड़ देते हैं। ये देखिए, ये हमने दबाव मोड़ दिया। ये बिल्कुल दबाव पे हमने मोड़ना है। हल्की सी एक बार प्रेस लगा दें। इसके अंदर भी एक एक चीज है जो मैं आपको बताना चाहता हूं। हम जैसे ये हमारा पैर है, यहां से ऊंचा है, ये हमारा नीचे है, यहां से हमारी पैंट बिल्कुल नीचे तक जानी चाहिए, यहां से थोड़ी सी ऊपर होनी चाहिए। इसलिए ये जो हमारा सामना है, ये जो हमारा सामना है, इसको हम थोड़ा सा ऊपर ऐसे करेंगे और बैक साइड को हम थोड़ा सा टेपर में नीचे ले आएंगे। अब ये ले आके ये हमने इस पे प्रेस लगा देनी है। ये देखिए, ये सामने का हिस्सा हमने थोड़ा सा छोटा कर दिया, थोड़ा सा ऊपर मोड़ दिया और बैक का हिस्सा हमने ये नीचे उतार दिया। इसका फायदा ये होगा कि ये जैसे हमारा पांव होता है ऐसे हम पहनेंगे तो यहाँ पे सलवट नहीं आएंगी और पीछे से हमारी पैंट पूरी नीचे शूज तक, जूते तक चली जाएगी। ये इसीलिए छोटा बड़ा किया जाता है।
ये फ्लाई पे प्रेस लगा दें और ये इसको हम मोड़ दें। ये अंदर की सिलाई इधर बाहर की तरफ नजर नहीं आनी चाहिए, इस हिसाब से आप प्रेस लगाइए। ये देखिए, ये हमारी फ्लाई बैठ गई है और हम हल्की सी यहाँ पे ऐसे साफ करके जेब पे भी थोड़ी प्रेस मार लेते हैं, साइड पे भी। ये अगर आपके पास घुटने की गद्दी है, घुटने की गद्दी है तो आप घुटने पे गद्दी रख के उसके बाद इस पे प्रेस लगाइए। ये देखिए बैठ गया है ये बड़ा आराम से। ये देखिए साफ सुथरी ये बैठ गई है। अब हम इसको ऐसे ही जो गिदरी वाला हमारा ये मार्जिन है इसको ऐसे ही पलकाएंगे। ऐसे भी कर सकते हैं आप, लेकिन ये ऐसे राउंड घुमाएंगे तो आपका दबाव आराम से फलक जाएगा। ये देखिए फलक गया है, बिल्कुल बढ़ गया है, लंबा हो गया है ये। इसको फलकना बोलते हैं। ये खींच के हम प्रेस लगा देंगे। ऐसे ही हमने नीचे की साइड में साफ कर दिया खींच के। ये हमारा पास आराम से बैठ गया है। अब हम ये देखिए बिल्कुल पैंट अपने आप बैठ जाएगी, कहीं कोई सलवट नहीं आनी चाहिए। अगर यहाँ पे सलवट है तो इसका मतलब या तो आपकी गिदरी की सिलाई टेढ़ी मेढ़ी है या आपकी पास की सिलाई टेढ़ी मेढ़ी है। अगर ये दोनों सिलाई आपकी ठीक है तो ये कहीं भी आपको सलवट नजर नहीं आने चाहिए। अब इसकी चिराई कर देते हैं।
ये ऐसे बीच में उंगली रख के और ऐसे पकड़ के थोड़ा सा खींच दें। ये हमारी गिदरी आराम से बैठ गई है। ये हमारा निशान है मोरी का, यहाँ से हमने पकड़ा, यहाँ से पकड़ा। अब हमने जैसे मोरी हमने ये बिठाई थी सामने से और बैक से हमने नीचे किया था, ऐसे ही हम इसको करेंगे। ये हमारा सामना है, इसको हम थोड़ा सा ऊपर लेके जाएंगे और ये बैक है, इसको हम नीचे लेके जाएंगे। ये हम टेपर में, ये देखिए टेपर में हमने ये मोहरी तोड़ी है। ये हमारी मोहरी बैठ गई है। सामने से ऊंचा रहेगा, पैर पे जो आएगा टिकेगा, ये जो पैर पे टिकेगा ये ऊंचा रहेगा और पीछे लास्ट में ये हमारा शूज की हील तक ये जाएगी, इसलिए इसको हमने टेपर में किया है। बटन टेक पर हम प्रेस मार लेते हैं। यहाँ पे जितनी हम प्रेस की मदद लेंगे उतने ही हमारा, हमारी अल्ट्रेशन कम होती चली जाएंगी। जब हम सीट जोड़ेंगे, बेल्ट चढ़ाएंगे, तो हम ये प्रेस की मदद साथ साथ लेते रहेंगे, तो उससे हमारी सफाई भी अच्छी आएगी और हमें आगे तक दिक्कत नहीं आएगी। अब ऐसे ही इसकी जेब को भी साफ कर लीजिए।
वैसे तो प्रेस घुटने पे रख के मारनी चाहिए, ऐसे घुटने पे गद्दी रख के तभी मारनी चाहिए। ये पैंट मैं जब प्रेस करूंगा तो मैं आपको गद्दी का भी बताऊंगा कि कैसे घुटने पे गद्दी लेके और हमने ये साफ करना है, प्रेस करनी है। ये हमारा ये राउंड शेप हो गई है। इसमें अगर हम बैल्ट सीधा लगाते हैं, वैसे ये खर्चा काटते वक्त मैंने थोड़ा घुमाया था, लेकिन मान लो अगर हम ये हमारा राउंड शेप बन गया है, अब इसमें हम सीधा बैल्ट लगाएंगे तो अल्ट्रेशन तो अपने आप आनी है, इसलिए हमने इस बैल्ट को भी इसी शेप में घुमाना है। ये देखिए, ये इसी शेप में हमने इसको बैल्ट को भी घुमाना है। इस शेप में घुमाने से फायदा क्या होगा कि ना तो चलते वक्त पैंट आपकी नीचे आएगी और ना ही बैठते वक्त पैंट ये आप बैक साइड से जो आपकी पैंट है वो बैठते वक्त नीचे नहीं खिसकेगी। इस राउंड शेप का ये फायदा है। ये देखिए, ये राउंड शेप अपने आप आ गई है। अब इसी शेप में मैं आपको बैल्ट को घुमा के दिखाता हूं। ये हमारा बैल्ट है, ये हमारा सेंटर का निशान है। ये देखिए, सेंटर का निशान आपको दिख रहा होगा, ये सेंटर का निशान है। ना तो हमने इस सेंटर के हिस्से इधर जाना है घुमाने के लिए और ना इससे इधर जाना है। हमने सिर्फ ये एरिया, ये जो एरिया पाँच छह इंच का एरिया है, तीन इंच, साढ़े तीन इंच इधर, साढ़े तीन इंच, सात इंच का, छह सात इंच का जो एरिया है, इसी को हमने हल्की सी राउंड शेप देनी है, जितनी राउंड शेप हमारे इस फ्रंट में है। ये देखिए, ज्यादा राउंड शेप नहीं है, हल्की सी है, लेकिन यही राउंड शेप हमने इस छह सात इंच के एरिया में ही देनी है। अब मैं इसको, ये देखिए, ऐसे पैर रखिए आप, यहां थोड़ा सा पानी लगाइए, इधर भी थोड़ा सा पानी लगा दिए और इसको ये खींच के उसी एरिए को आप घुमा लीजिए। ये देखिए, ये आपकी ये सेफ बिल्कुल घूम गई है। ये इतने एरिया को मैंने घुमाया है सिर्फ, ये भी सीधा है, ये भी सीधा है। अब ये, ये देखिए, मैं इसके साथ लगा के बताता हूं आपको।
ये देखिए, ये हमारा साइड है, ये हमारा सेंटर है। ये सेंटर इस साइड पे आना चाहिए और ये देखिए बिल्कुल बहुत बढ़िया शेप में हमारा बैल्ट घूम गया है। इसी शेप में आपने इस बैल्ट को लगाना है। अब हम ये बैल्ट लगाएंगे और बैल्ट के अंदर टिकट पॉकेट, बहुत से लोग उसको चोर पॉकेट भी बोलते हैं, ये टिकट पॉकेट हम लगाएंगे। तो मशीन पे चलते हैं।
तो दोस्तों, ये था पैंट की चिराई का एपिसोड। मैंने एक एक बात बारीकी से बताई है, मुझे उम्मीद है आपकी समझ में आ गया होगा।